बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my YouTube channel Smart Mind Academy. जैसा कि आपको पता है, चालीस most important most repeated MCQs का एक सिलसिला मैंने शुरू किया है सोशल स्टडी का। तो ऑलरेडी एक वीडियो अपलोड हो चुका था, आप लोगों ने देख लिया है। उसमें 40 most important most repeated MCQs of 2022 यानी 2025 के सबसे ज़्यादा आने वाले MCQs सोशल स्टडी के सेक्शन में आ, उसको हम कवर कर रहे हैं। तो आज की वीडियो में इंशाअल्लाह मज़ीद 40 most important most repeated MCQs of 2025 2025 के सबसे ज़्यादा अहम MCQ social study section के जो ETEA Test में आते हैं, इस वीडियो में हम वो क्वेश्चन अपलोड करते हैं। तो आज उस सिलसिले की दूसरी वीडियो है। अगर आपने पहली वाली वीडियो नहीं देखी तो वो भी इस प्लेलिस्ट में मौजूद है और ये वीडियो जो है ये दोनों वीडियो आप ज़रूर देखें। इस सिलसिले को हम आगे बढ़ाएंगे इंशाअल्लाह। मज़ीद most important most repeated MCQs of social study 2025 2025 के ETEA Test में जो आते हैं वो उसको हम मज़ीद भी आगे बढ़ाएंगे। तो आप तमाम वीडियोस देखा करें, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। तो चलो आज के MCQs की तरफ चलते हैं।
मोस्ट रिपीटेड पाकिस्तान स्टडी के MCQs का जो सिलसिला हमारा चल रहा था, 40 तक MCQs कल के वीडियो में हमने शेयर की थी, आज 41 MCQs से स्टार्ट लेते हैं और 80 तक लेके जाते हैं। तो 41 नंबर MCQs है, When did Fatima Jinnah become the head of the women wing of All India Muslim League? यानी Fatima Jinnah All India Muslim League women की हेड कब बनी? 1940, 1940 is the correct option, 1940। Question number 42, which ministry was Sardar Nishtar appointed to in 1946 में सरदार निश्तर कौन सी मिनिस्ट्री इसको हवाले किया गया, कौन से मिनिस्ट्री मिनिस्टर थे? तो ये हेल्थ मिनिस्टर थे। Health is the correct option. Sardar Nishtar Sindh का था और ये हेल्थ मिनिस्टर था 1946 में। जी आगे चलते हैं 43, which government is responsible for removing encroachment from public roads and managing cattle markets and local fairs? तो ये जो लोकल गवर्नमेंट होता है ये इंक्रोचमेंट और सफाई वगैरह का काम ये लोकल गवर्नमेंट करता है, जिसको हम बल्दियाती निज़ाम कहते हैं। जी चवालीस, which empire had control over Gandhara from 486 BC to 522 BC? 486 से 522 तक कौन से एम्पायर का जो गंधारा पर कंट्रोल था? पर्शियन एम्पायर। कौन थे वो? वो थे पर्शियन एम्पायर, ये फारसीबान थे पर्शियन। अच्छा 45, who is traditionally regarded as the founder of Jainism? Jainism का फाउंडर कौन था? महावीरा। ये तो मेरे वो लेक्चर में भी था, मैंने कहा था महावीरा, ये जैनिज़्म इसने शुरू किया था जैनिज़्म। और गौतम बुद्धा जो है, बुद्धा ये आ, इसके साथ साथ ये भी आपको बताता चलूँ कि बुद्धा जो है ये बुद्धिज़्म उसका मज़हब था।
छियालीस, What significant change did the British make after the death of Akbar two? Akbar two के वफात के बाद ब्रिटिश ने कौन सा चेंज किया? They remove Persian text, उन्होंने पर्शियन ख़त्म कर दिया, पर्शियन फ़ारसी ख़त्म कर दिया उन्होंने। तो ये उसका सही जवाब है। सैंतालीस, What events in 1867 change Sir Syed view point on Indian nationalhood? तो ये हिंदू उर्दू कंट्रोवर्सी जो है इसने सर सैयद का व्यू पॉइंट्स जो है वो चेंज कर दिया, क्योंकि सर सैयद अहमद ख़ान ये जो इससे पहले वो अंग्रेज़ों के बहुत ज़्यादा फ़ैन थे, लेकिन जब अठारह सौ सतासठ में हिंदी उर्दू कंट्रोवर्सी शुरू हुआ तो सर सैयद अहमद ख़ान की व्यू पॉइंट इसके साथ चेंज हो गया। Maulvi Fazl Haq was from province of, Maulvi Fazl Haq कौन से सूबे से था? तो ये बंगाल से था, बंगाल आजकल जो बांग्लादेश है, बंगाल। Maulvi Fazl Haq. How many letters were exchange during the Jinnah Gandhi talks? Jinnah और गांधी के दरमियान जो मुज़ाकरात हुई तो कितनी बातें चेंज हुई? ट्वेंटी वन, इक्कीस, इक्कीस बातें एक दूसरे के साथ तबादला हुआ, ट्वेंटी वन, याद रखिए, अहम पॉइंट है। Who was President of Pakistan uh, removed by General Pervez Musharraf in June 2001? ये uh, जून 2001 में uh, कौन प्रेसिडेंट था? जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने जिसको हटाया वो रफ़ीक तारड़ था। कौन था? रफ़ीक तारड़, ये प्रेसिडेंट था। जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने इसको ख़त्म कर दिया, रफ़ीक तारड़। Who wrote किताब तारीख़ औलिया इन थर्टीन सेंचुरी? तारीख़ औलिया किताब किसने लिखा था? सलमान माकू ने। किसने लिखा था? सलमान माकू, इसने लिखा था। Main components of government structure, government structure के बुनियादी कंपोनेंट्स थ्री है, सही है। कौन कौन से है थ्री? एक पार्लियामेंट है, जुडिशरी, एक हमारे एक हमारे पास पार्लियामेंट है जो आ, क्या है मुकन्नना, और एक हमारे पास जुडिशरी है आ, जिसको हम सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट ये है, और एक हमारे पास जो है वो हो एस्टेब्लिशमेंट है। तो ये तीन डिपार्टमेंट है गवर्नमेंट के। River along which Egyptian civilization developed, Egyptian civilization कौन से रिवर के? ये मैंने इजिप्टियन सिविलाइजेशन में कहा भी था, ये along with the Nile river, दरियाई नील के किनारे ये वाक़ थी, नाइल रिवर, नील मिस्र में जो है। Founder of Muslim League in Balochistan 1939, 1939 में बलूचिस्तान में मुस्लिम लीग किसने बनाया? काजी मोहम्मद ईसा ने। ये मोस्ट कॉमन क्वेश्चन है, काजी मोहम्मद ईसा ने बनाया था, काजी मोहम्मद ईसा। और date of U D H R officially presented, U D H R Universal Declaration of Human Rights U D H R, ये कब ऑफिशियली प्रेजेंट किया? यूनाइटेड नेशन ने इसको प्रेजेंट किया था 10 दिसंबर 1948 को। कब? 10 दिसंबर 1948 is the correct option.
Conqueror of Gandhara तीन सौ छब्बीस तीन सौ सत्ताईस में कौन थे? अलेक्जेंडर द ग्रेट थे। ये जब मैं अभी आपको अलेक्जेंडर के बाद की हिस्ट्री सुनाऊंगा तो ये बात इसमें आएगी, सही है। अलेक्जेंडर द ग्रेट, सिकंदर आजम। Sanskrit origin of the word Hindu, Hindu कौन से ज़ुबान का लफ्ज़ है? संस्कृत, ये सिंधु का लफ्ज़ है, Sindhu. Occupier of Gujarat during Humayun reign, Humayun reign में गुजरात का ऑक्यूपायर कौन था? वो हो बहादुर, बहादुर शाह था, बहादुर शाह। गुजरात रीजन उसके कंट्रोल में था, Bahadur Shah. Empowered to establish legislative council in 1861, 1861 में लेजिस्लेटिव काउंसिल गवर्नर जनरल कौन था? गवर्नर जनरल, ये इसका सही जवाब ये है, governor general. Who was behind the formation of Pakistan Republic Party? Pakistan Republic Party किसने बनाया था? सिकंदर मिर्ज़ा ने। ये पाकिस्तान का सदर था सिकंदर मिर्ज़ा, उसने बनाया था। Quaid Azam died after serving Pakistan for, Quaid Azam ने पाकिस्तान में गवर्नर जनरल की खिदमत की चौदह महीने, कितने मंथ्स? फोर्टीन मंथ्स के खिदमत के बाद वो वफात पा गए। Until when did martial law remain in the force after Zulfikar Ali Bhutto took over a civilian martial law administrator? तो ये 20 अप्रैल 1972 तक वो मार्शल लॉ थी। 20 अप्रैल 1972 तक अयूब जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो है आ, उसका उसने मार्शल लॉ लगाया था, सिविलियन मार्शल लॉ था ये। तिरसठ, When did Ziaul Haq declare himself as president of the Islamic Republic of Pakistan? Ziaul Haq ने कब खुद को पाकिस्तान का सदर डिक्लेयर किया? तो ज़ियाउल हक ने सितंबर 1978 को ख़ुद को पाकिस्तान का सदर डिक्लेयर कर दिया, सितंबर 1978 को। चौंसठ, Which of the following is a non renewable energy source used in nuclear plants power plants? Uranium. Uranium nuclear power plants में नॉन रिन्यूएबल एनर्जी के तौर पर इस्तेमाल होता है uranium. Which province did Sardar Aurangzeb Khan present, represent during the Lahore Resolution 1940? Lahore Resolution 1940 में सरदार औरंगज़ेब खान कौन से सूबे की नुमाइंदगी कर रहे थे? Khyber Pakhtunkhwa आजकल है, उस वक्त N W F P North West Frontier Province था, तो ये आजकल Khyber Pakhtunkhwa हमारा जो सूबा है। छियासठ, the legal framework order L F O एक ऑर्डर था, किसने इशू किया था? जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने, जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने एल एफ ओ। सतासठ, Who was the first president of Constitution Assembly of Pakistan? Pakistan की कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का पहला सदर कौन था? कायद आज़म खुद था, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह। और after how many years Pakistan got its first constitution? Pakistan का पहला आइन कब बना, कितने साल बाद? तो उन्नीस सौ छप्पन में बना और सैंतालीस में पाकिस्तान बना था, तो ये नाइन इयर्स बनते हैं, नाइन इयर्स बाद पाकिस्तान का पहला आइन बन गया था।
What document was firstly draft to give peace uh, pace to constitution making process? ये मैंने अपने लेक्चर में भी आपको बताया था कि फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान बनाने में सबसे बड़ा किरदार ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन 1949 का था। उन्नीस सौ उनचास के ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन की बेस पर, की बुनियाद पर फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान जो उन्नीस सौ छप्पन में बना, तो वो बुनियाद बना ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। सत्तर, When the Constitution is, uh, Assembly passed the objective resolution, uh, objective resolution कब पास किया था? तो ये 12 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन उन्नीस सौ उनचास कब पास हुआ था? 12 मार्च उन्नीस सौ उनचास को। When Muhammad Ali Bogra present Bogra formula in assembly, Bogra formula या बोगल रो, बोगरा रूल्स भी उसको कहते हैं। ये मोहम्मद अली बोगरा जब वज़ीर आज़म थे तो उसने एक फार्मूला बनाया था। कब पेश किया था? अक्टूबर उन्नीस सौ तिरपन में ये बोगरा रूल आए थे। अक्टूबर 1953 में असम्बली में पेश किया था। Who was Muhammad Ali Bogra? Bogra कौन थे? मोहम्मद अली बोगरा पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान थे। What is the name of Muhammad Ali Bogra formula? Muhammad Ali Bogra का जो फार्मूला था उसका नाम क्या था? उसका नाम था कॉन्स्टिट्यूशनल फार्मूला। मोहम्मद अली बोगरा ने जो रूल्स लिखे थे उस, उसको उसने कॉन्स्टिट्यूशनल फार्मूले का नाम दिया था। When first constitution of Pakistan was enforced, Pakistan का पहला आइन कब इन्फोर्स हुआ? तेईस मार्च उन्नीस सौ छप्पन को। ये बहुत अहम क्वेश्चन है। पाकिस्तान का पहला आइन उन्नीस सौ छप्पन आइन कब नाफिज हुआ? तेईस मार्च उन्नीस सौ छप्पन को। तेईस मार्च याद रखिए। पचहत्तर, Who was the Prime Minister of Pakistan during enforcement of first Constitution? पहले कॉन्स्टिट्यूशन को लागू करने के वक्त पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर कौन था? पीएम चौधरी मोहम्मद अली था। कौन था? चौधरी मोहम्मद अली। ये पीएम थे पाकिस्तान के उन्नीस सौ छप्पन में, ये पीएम थे और उस वक्त उन्नीस सौ छप्पन तेईस मार्च उन्नीस सौ छप्पन का आइन नाफिज कर दिया उसने। छिहत्तर, What official name was given to Pakistan in 1956 Constitution? उन्नीस सौ छप्पन के आइन में पाकिस्तान को क्या नाम दिया गया? इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। ये फुल नेम ऑफ पाकिस्तान था, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान। सतहत्तर, What age was prescribed for President in 1956 Constitution? उन्नीस सौ छप्पन के आइन में प्रेसिडेंट के लिए कितना उम्र जो है, कितने साल उम्र मुख्तस किया गया था? छप्पन आइन में एक सदर के लिए चालीस साल शर्त होना चाहिए, फोर्टीन ईयर, फोर्टी ईयर, मतलब सदर के लिए कम अज़ कम उम्र जो है वो चालीस साल होना चाहिए। चालीस साल से कम हो तो वो सदर नहीं बन सकता। ये नाइनटीन फिफ्टी सिक्स जो पहला आइन था पाकिस्तान का उसके मुताबिक।
In respect of religion, what term was set for president and prime minister in 1956 constitution? 1956 का जो आइन था उसमें वज़ीर आज़म और सदर के लिए आ, कौन सा टर्म जो है इस्तेमाल किया गया था? ये दोनों जो है he must be a Muslim, ये टर्म इस्तेमाल किया गया था कि वज़ीर आज़म और सदर दोनों मुसलमान होंगे। सही है, ये रिलीजन रिस्पेक्ट के तौर पर he must be a Muslim if PM and president both. 79. What was the official language declared in 1956 Constitution? 1956 आइन में पाकिस्तान का ऑफिशियल लैंग्वेज कौन सा था? तो उस वक़्त जो बंगाल था वो भी पाकिस्तान का हिस्सा था, बांग्लादेश अब जो अलहदा मुल्क है 1971 में ये अलग हुआ है पाकिस्तान से, लेकिन उस वक़्त ये पाकिस्तान का हिस्सा था। ये दोनों पाकिस्तान थे, बंगाली और उर्दू दोनों को कौमी ज़ुबान डिक्लेयर किया गया था। तो ये इसका सही जवाब बोथ ए एंड बी, यानी उर्दू एंड बंगाली बोथ। सही है, याद रखिए ये, क्योंकि बांग्लादेश भी हमारा पाकिस्तान था उस वक़्त। अस्सी Who abrogated 1956 Constitution? 1956 आइन किसने मुअत्तल किया था? ये सिकंदर मिर्ज़ा ने। किसने मुअत्तल किया था? सिकंदर मिर्ज़ा। ये पाकिस्तान के प्रेसिडेंट थे और उसने 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो मुअत्तल किया था।
ये थी 40 most important most repeated MCQs of 2025 2025 के सबसे ज़्यादा आने वाले MCQs। इसी तरह की मज़ीद MCQs भी इंशाअल्लाह आने वाले वीडियोस में शेयर होगी। अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, अच्छा सा कमेंट ज़रूर करें। मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत करता हूँ तो आप लोगों का हक बनता है कि मुझे भी सपोर्ट करें। देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।